JK news today में आप सभी का स्वागत है। Kerala के एर्नाकुलम में आज सुबह कुछ ऐसी घटना घटी जो सबको चौंकाने वाली थी। इसी से जुड़ी कुछ इंसाइट्स हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो आज सुबह साढ़े नौ बजे जामरा कन्वेंशन सेंटर कालामसरी में कुछ धमाके की खबर आई। सूत्रों के अनुसार लगभग 2000 लोग हॉल में मौजूद थे जो जेहोवा विटनेस द्वारा आयोजित एक प्रार्थना सभा में थे और इसी दौरान वहां धमाके हुए और ये धमाके तीन धमाके तीन बड़े धमाके वहां पर इस समय हुए। इस हाहाकट में एक महिला की मौत हो गई और 30 से अधिक लोग घायल हो गए। आंखों देखे गवाह के मुताबिक लोग अपनी जान बचाने के लिए भाग रहे थे। एक गवाह ने कहा, मैंने आग में जलते हुए लोग देखे जो ज़मीन पर फिर रहे थे। और दूसरा कहता है कि भागम भाग में बहुत से लोग चोट से घायल हुए। Kerala के डीजीपी शेख दरवेश साहिब ने कंफर्म किया कि एर्नाकुलम में आज सुबह होने वाले धमाके का जिम्मेदार एक इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव डिवाइस यानी आईईडी था। साहिब ने अपने अवाम से अपील की है कि वो सोशल मीडिया पर प्रोवोकेटिव या नफ़रत भरे मैसेजेस ना फैलाएं, क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो पुलिस सख्त कार्रवाई करेगी। Kerala के हेल्थ मिनिस्टर वीना जॉर्ज ने कलामसरी के हॉस्पिटलों को अलर्ट में रखा है। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर एनएसके उमेश के मुताबिक 10 घायल को कलामसरी मेडिकल कॉलेज के बर्न्स यूनिट में एडमिट किया गया, जिसमें से दो को 50 प्रतिशत से भी ज़्यादा अधिक जलने से चोट लगी थी और अब उन्हें दूसरे हॉस्पिटल में शिफ्ट किया गया है। और बाकी जो आठ अन्य घायल थे उनको मेडिकल कॉलेज के जनरल वार्ड में और जो 18 को अलग-अलग हॉस्पिटलों में एडमिट किया गया है। और इसी घटना के चलते अब कन्वेंशन सेंटर को भी बंद कर दिया गया है। Kerala के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन को, जो अभी दिल्ली में हैं, उन्होंने स्टेट डीजीपी से बात की और मीडिया को कहा कि ये हाहाकार से दिल से दुखद है। कल वो ऑल पार्टी मीटिंग बुलाएंगे। और Kerala के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान ने मौत के गम में आए लोगों के परिवार को गहरी संवेदना व्यक्त की। और इसी के चलते यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह ने Kerala के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन के से बात की और उन्होंने नेशनल Security गार्ड और नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से टीम्स भेजने का फैसला भी लिया है। इस छोटी सी खबर ने Kerala को हिलाकर रख दिया है और हमने आपको इस घटना को इंसानी नज़रिए से समझाया है और हम चाहेंगे कि आप भी इस घटना के विक्टिम्स के लिए दुआ करें। और इसी तरह की ताज़ा खबरों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहें JK news today.